ये laal mirch ka achaar इस तरह से बनाओगे तो बहुत ही टेस्टी बनता है और सबको पसंद आएगा, ये बच्चों को और बड़ों को। तो सबसे पहले अदरक और लहसुन को काट के और चॉपर से इसको बारीक बारीक कट कर लेंगे। कट करने के बाद में जो लाल मिर्चें हैं उनको बिल्कुल साफ धो लेंगे और धो के सुखा के इनको भी चॉपर से काट लेंगे। काटने के बाद में एक पैन लेंगे और इसमें सरसों का तेल डालेंगे और सरसों का तेल बिल्कुल अच्छी तरह गर्म हो जाए तब फिर ये अदरक और लहसुन डाल देंगे और इसमें एक चम्मच इसमें कलौंजी डाल देंगे और चार चम्मच इसमें सौंफ पाउडर जिसको दरदरा कूट लेंगे और दो चम्मच इसमें जीरा डाल देंगे और एक चम्मच इसमें हल्दी डाल देंगे, डेढ़ चम्मच इसमें नमक डाल देंगे और एक चम्मच इसमें मिर्च पाउडर डाल देंगे। फिर डालने के बाद में जब मिक्स कर लेंगे और फिर जो दरदरी पिसी हुई मिर्चें हैं लाल वो डाल देंगे और डालने के बाद में इसमें एक मिनट तक मिक्स कर लेंगे और फिर उसके बाद में गैस बंद कर देंगे। इसको ज़्यादा नहीं पकाना है। और फिर इसके बाद में इसको ठंडा होने के बाद में इसमें अमचूर पाउडर डाल देंगे और बिल्कुल अच्छी तरह मिक्स कर देंगे और ये बन के तैयार है laal mirch ka achaar। चाहे आप इसमें तेल भी डाल सकते हो, मैं तो इसमें तेल नहीं डालती हूँ, फिर भी ये छः महीने आराम से चलता है और बहुत ही टेस्टी अचार बन के तैयार हो जाता है। इसको दो दिन धूप में रख देना और फिर बन के तैयार है ये टेस्टी सा अचार। एक बार ज़रूर ट्राई करना। Thank you.